Hello friends, welcome to my channel. Friends, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि हम Ambrosia puck को अनलॉक कैसे करें, उसमें कितने जेम्स लगेंगे, कैसे अनलॉक होगी, पूरा प्रोसेस समझाने वाला हूँ। तो फ्रेंड्स, कई दिनों से कुछ लोग मेरे पास मैसेज कर रहे हैं कि इसको कैसे ओपन करें, कितने जेम्स लगेंगे, कैसे क्या होगा। तो ये वीडियो उन्हीं के लिए है। और जो लोग ओपन कर चुके हैं तो उनकी बात ही नहीं हो रही यहाँ पे, जिन लोगों ने ओपन नहीं की उनको मैं पूरा डिटेल में सब कुछ करके दिखाऊंगा। और हाँ फ्रेंड्स, जो लोग चैनल पे न्यू हैं वो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और वीडियो को आप कंप्लीट वॉच करें। फ्रेंड्स, आपको पता है मैं जो कुछ ट्रिक लाता हूँ या जो कुछ बताता हूँ सब जेन्युइन होता है, और यूट्यूबरों की तरह नहीं कि थंबनेल में कुछ और दिखा दो, अंदर कुछ भी कंटेंट ना रहे। और मैंने इसीलिए आपने देखा होगा थंबनेल पे जो मैंने फ्री लिखा है उसके नीचे क्वेश्चन मार्क लगाया है, क्या सच में फ्री में मिलेगी Ambrosia puck? तो चलिए मैं वीडियो को शुरू करता हूँ, मैं आपको बताता हूँ। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले देखिए, सबसे पहले एक डाउट क्लियर कर देता हूँ। कुछ लोग ये कह रहे हैं कि Ambrosia puck मतलब 10 तारीख तक रहेगी या उसके बाद गायब हो जाएगी, क्या होगा? तो देखिए, उनको मैं बताना चाहता हूँ, ये बैंगलोर टेबल जो है ये 10 तारीख तक आपका रहेगा। तो आप जितने भी पॉइंट्स ओपन करेंगे इस बॉक्स से, जैसे मान लीजिए किसी का 30 पॉइंट ओपन हुआ, 50 पॉइंट की टोटल है, तो किसी का 30 हुआ, किसी का 20 हुआ, तो वो वैसे ही रहेगा, 25 पॉइंट रहेगा और टेबल टेबल एक्सपायर हो जाएगा, मतलब टेबल गायब हो जाएगा 10 तारीख के बाद। लेकिन वो जो पक है वो आपकी अनलॉक ही रहेगी, मतलब पक नहीं गायब होगी। फिर जो वो होगा क्या, फिर जब आप carrom पास अगला वाला खरीदेंगे तो उसमें फिर थोड़ी थोड़ी करके निकलेगी। जैसे हमारा ग्रैंड मास्टर चेस्ट में लीजेंडरी स्ट्राइकर निकलता है, फिर उसी तरीके से निकलेगी, उसी के आगे पॉइंट्स। और जिन जो लोग ओपन कर लेंगे तो उनकी बात ही नहीं, फिर उन, उनको तो ऐसे ही मिल जाएगी बिना पास के। तो फ्रेंड्स देखिए, इसमें जो जेम्स लगेंगे इसमें आपको जेम्स दे के ओपन करनी पड़ेगी, क्योंकि इसमें जितने बॉक्स आपको मिलते जाएं आप उसको ओपन करते जाइए जेम्स दे के। और इसमें जो मैंने कैलकुलेशन की उसमें एग्जैक्ट 1000 से लेके 2000 के बीच में जेम्स लगेगी। अब वो मिनी क्लिप के ऊपर डिपेंड है किसकी कितनी जेम्स में खुलती है। जैसे देखिए, मैंने ये इस आईडी में जेम्स इस आईडी में खोली है, शीलू कुरैशी भाई की आईडी है, इसमें मैंने Ambrosia puck और ये स्ट्राइकर रंगोली दोनों खोली थी। तो इसमें जो जेम्स लगी थी वो अप्रॉक्स 2000 के आसपास जेम्स लग गई थी। 38 पॉइंट ईजिली ओपन हो गए थे फ्रेंड्स, लेकिन उसके बाद जो है कॉन्टीन्यूसली 15-16 बॉक्स में एक भी पॉइंट मिनी क्लिप ने नहीं दिया पक्का, तो इसीलिए थोड़े ज़्यादा लगे। और किसी किसी की 800 या 900 जेम्स में भी ओपन हुई है, तो वो आप पे डिपेंड करता है। और हाँ फ्रेंड, जिन्होंने अभी तक एक भी पॉइंट नहीं लिया है तो उनको मैं यही सजेस्ट करूँगा वो ना ओपन करें। और आपकी आईडी में कम से कम 1500 से 2000 जेम्स होने चाहिए, तब आप ये ट्राई करिए। और जिसके 30 या 35 पॉइंट्स हो चुके हैं वो ज़रूर ट्राई करें, वो ओपन कर लें आराम से। वो 500-600 जेम्स दे के ओपन करें, शायद उनकी 40 या 45 पॉइंट्स तक आराम से ओपन हो जाएगी। और कुछ लोगों की कंप्लीट भी ओपन हो सकती है, तो आप लोग ट्राई कर सकते हो। जिन्होंने अभी तक एक भी पॉइंट जिनका नहीं तो वो ना करें, क्योंकि फिर बहुत मुश्किल है, क्योंकि अब ऑफ़र के 3-4 ही दिन बचे हैं। और आप रोज़ बेंगलोर टेबल खेलेंगे तो आपको चेस्ट मिलते रहेंगे थोड़े थोड़े, तो तब भी आपके कुछ पॉइंट्स होंगे। जैसे मेरी मेन आईडी में थर्टी पॉइंट्स हो चुके हैं बिना कुछ जेम्स किए। अब अभी अगर अब यहाँ पे मैं थोड़े बहुत जेम्स लगा के ओपन करूँ तो मेरी ईजिली ओपन हो जाएगी। तो आप भी इसी तरीके से ओपन कर सकते हैं। और ये पक काफ़ी अट्रैक्टिव और काफ़ी ज़्यादा अच्छी है, क्योंकि आप इसको लाइट टेबल में खेलिए, डार्क टेबल में काफ़ी अट्रैक्टिव लग रही है। और आपने देखा madhu puck से भी मैंने GamePlay किया था तो उसका कलर थोड़ा डल है, वो उतनी अट्रैक्टिव नहीं है, लेकिन ये Ambrosia वाली येलोइश और रेड कलर की काफ़ी अट्रैक्टिव लग रही है। तो फ्रेंड्स आप भी कोशिश करिए कि ये आप ईज़िली ले सकें, बस आपकी आईडी में जेम्स होनी चाहिए। देखिए यहाँ पे एक पॉइंट और हो चुका, फोर्टी नाइन पॉइंट्स, फिर एक हमारी खुल गई थी अगले बॉक्स में। तो फ्रेंड अगर आप carrom पास एक बाई करते हैं तो उसमें आपको सब कुछ जेम्स भी ठीक ठाक मिल जाएंगे, लकी शॉट भी मिल जाएगा और आपके ग्रैंड मास्टर चेस्ट भी मिल जाएगा, तो आप वहाँ से भी कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे मैंने इतने जेम्स खोल दिए, स्ट्राइकर का भी अपग्रेड आने वाला है। तो इसी तरीके से आपको खोलना है। और ये टेबल सिर्फ गायब हो गई, ये पक गायब नहीं होगी, पक रहेगी, जितने पॉइंट्स पे बस उतने ही पे अनलॉक पड़ी रहेगी। फिर आपको carrom पास में इसको खोलना पड़ेगा। देखिए यहाँ पे फाइनली हमारी Ambrosia puck ओपन हो चुकी है। तो आप चाहें तो इसको दो से तीन घंटे में भी ओपन कर सकते हैं जेम्स देके। यहाँ पे बस आपको जैसे मैं देखिए यहाँ पे खोल रहा हूँ, जेम्स दे दे के सारे बॉक्स, जितने चार बॉक्स मिले चारों आपको तुरंत खोलने हैं। फिर ये देखिए यहाँ पे मैंने GamePlay की, ये देखिए फ्रेंड्स कितनी ज़्यादा अट्रैक्टिव लग रही है। लाइट कलर का दुबई का टेबल है और एक अलग ही अट्रैक्शन है इसका, इस पक का। तो फ्रेंड्स जिनकी आईडी में जेम्स हों, एक हज़ार के ऊपर जेम्स हों, वो ट्राई कर सकते हैं, उनकी ये ओपन हो सकती है। और कुछ पॉइंट तो हमको डेली रिवॉर्ड्स में, जैसे डेली रिवॉर्ड्स में कुछ बॉक्सेस आते हैं तो उसमें उसमें अगर हम रोज़ ऐड देख के भी कुछ बॉक्सेस ओपन कर लें ये बेंगलोर वाले, तो उससे भी हमको कुछ पॉइंट्स मिल जाएंगे। तो लेकिन इसमें जेम्स देख के आपको ओपन हो जाएगा। अभी भी टाइम है, अभी भी तीन से चार दिन है, तो अभी भी आप ट्राई कर सकते हैं, अभी भी आपकी ओपन हो जाएगी ईज़िली। तो फ्रेंड्स आप भी कोशिश करिए, जिन लोगों की ओपन नहीं हुई है वो उसको ओपन कर लें। बिल्कुल इजी मेथड है, बस जेम्स जो एग्जैक्ट कैलकुलेशन है वो इतनी ही है कि पंद्रह सौ से दो हज़ार के बीच में ही आपकी जेम्स लगेगी और बाकी मिनी क्लिप पे डिपेंड है। तो फ्रेंड्स उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को subscribe करें। मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।